दोस्तों नमस्कार, मेरा नाम dr. satpal Singh. जन स्वास्थ्य के लिए चलाए जा रहे इस निःशुल्क प्रोग्राम में आपका स्वागत है जिसका नाम है dr. Health advice. दोस्तों आज का हमारा विषय है बवासीर, यानी जिसको हम piles भी बोलते हैं। तो बवासीर कैसी भी होगी, खूनी बवासीर है या बादी बवासीर है, बवासीर में कई बार मस्से निकल जाते हैं, खून चलने लगता है, तो किसी भी प्रकार की बवासीर होगी उसके लिए मैं आपको एक रामबाण नुस्खा बताऊंगा। और दोस्तों इस YouTube channel पे जितने भी मैं आपको फार्मूले बताता हूं वो सब मेरे द्वारा प्रयोग किए गए हैं। मैं पहले अपने क्लिनिक पे उनका प्रयोग करता हूं, उसके बाद मैं आपको बताता हूं। ऐसा नहीं है कि मैं कहीं से वैसे ही आपको बता देता हूं। तो दोस्तों मेरे द्वारा कोई भी फार्मूला मैं बताऊंगा तो वो आपको शर्तिया हंड्रेड परसेंट रिजल्ट मिलने वाला होगा। तो दोस्तों आप उसको निश्चिंत होकर प्रयोग कीजिएगा, क्योंकि जो फार्मूले मैं खुद यूज करता हूं पेशेंट्स पे जिनके रिजल्ट मिलते हैं वो ही मैं अपने इस यूट्यूब चैनल पर आपको बताता हूं। तो दोस्तों बात करते हैं आज के इस फार्मूले के बारे में कि अगर बवासीर किसी को हो जाए, यानी बवासीर खूनी है या बादी है, किसी को मस्से वाली बवासीर है, तो किसी भी प्रकार की बवासीर है, उसके लिए एक रामबाण नुस्खा मैं आपको बता रहा हूँ। और ये नुस्खा बहुत ही मामूली सा नुस्खा है। ये आपको मैं दो प्रकार की दवाइयाँ हैं जो आपको पंसारी बाज़ार से, पंसारी की दुकान से आसानी से मिल जाएंगी। तो दोस्तों नुस्खा बताने से पहले बवासीर के बारे में थोड़ी चर्चा कर लेते हैं कि बवासीर किन लोगों को ज़्यादा होती है। तो दोस्तों ये जो बवासीर की जो प्रॉब्लम है ये बहुत ज़्यादा उन लोगों को होती है जो बहुत ज़्यादा तली हुई चीज़ें, मसालेदार चीज़ें, खटाई बहुत ज़्यादा खाते हैं, या जिन लोगों को बहुत ज़्यादा कॉन्स्टिपेशन की शिकायत रहती है, कब्ज की जिनको शिकायत रहती है, या फिर वो लोग जिनको पेट की समस्याएं बहुत ज़्यादा रहती हैं, यानी कि किसी को बार बार दस्त लगे रहते हैं या किसी को बहुत ज़्यादा कब्ज रहती है। तीसरा, जो लोग बहुत ज़्यादा बैठक का काम करते हैं, जो लोग ज़्यादा बैठे रहते हैं, उनको भी ये समस्या होने की संभावना रहती है। तो दोस्तों बात करते हैं इसके treatment के बारे में कि ये नुस्खा क्या है। अगर किसी को बवासीर, चाहे वो कितने ही समय से है, ये बहुत ही मामूली सा नुस्खा है और कुछ दिन प्रयोग करने से ही बवासीर जड़ से खत्म हो जाएगी। अगर किसी को कब्ज रहती है तो कब्ज को हमने ठीक कर लेना। कब्ज के लिए आप इसबगोल की भूसी आती है, आप वो ले सकते हैं। अगर आपको बहुत ज़्यादा कब्ज है तो कब्ज के लिए मेरी एक अलग से video है, आप वो फार्मूला भी यूज कर सकते हैं। और आप लोग त्रिफला चूरन का भी प्रयोग कर सकते हैं जो बाजार से आसानी से मिल जाएगा आपको, किसी भी कंपनी का आप ले लीजिए। यानी कि कहने का मतलब ये है कि आपको कब्ज नहीं रहनी चाहिए। अगर आपको कब्ज है और आपको जो मैं फार्मूला बताऊंगा उस दवाई से आप ठीक भी हो जाएंगे, लेकिन दोबारा से फिर बवासीर होने के चांसेस रहेंगे। तो दोस्तों सबसे पहले तो हमने कब्ज को ठीक कर लेना है बिल्कुल से, और थोड़ा सा अच्छे से पानी पीना है खूब, और सलाद वगैरह ज़्यादा लेना है हमने, तली चीज़ें, मसालेदार चीज़ें, खटाई, ये सब कुछ आपने बंद कर देनी है। तो दोस्तों बात करते हैं कि ये फार्मूला क्या है। दो चीज़ें लेनी है आपने, कलमी सोरा पचास ग्राम और रसोत पचास ग्राम।
दोस्तों दोनों को बराबर मात्रा में लेकर आपने पीस लेना है। दोस्तों आप इसको खरल में भी आप इसको पीस सकते हैं या फिर आप मिक्सी में भी आप इसको पीस सकते हैं। दोस्तों ये दोनों चीज़ें लेकर आप बारीक पीस लें और आपने क्या करना है कि इसकी छोटी छोटी आपने गोलियां बनानी है चने के बराबर। तो दोस्तों आपने दो गोली सुबह और दो गोली शाम को आपने ताज़ा पानी के साथ खाना खाने के एक घंटे बाद लेनी है। ये फार्मूला मैंने जो आपको बताया है इसके बहुत अच्छे रिजल्ट हैं, तो आप इससे प्रयोग कीजिए और लाभ उठाइए। दोस्तों कल मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। बहुत बहुत धन्यवाद। दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक कर दें, साथ ही साथ शेयर भी ज़रूर कर दें। अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।